आज के इस वीडियो में हम आपको class tenth Bihar board class tenth का ये हिंदी बुक है और जो काव्य खंड है, पदखंड भी बोलते हैं, काव्य खंड, इसका नाम है प्रेम आयनि श्री राधिका और दूसरा Chapter इसी में है करील के कुंजन ऊपर वारो, जिसका लेखक है कवि रसखान। ठीक है, गोधूली भाग टू। इस वीडियो में आप अगर class 10th में हैं और बिहार बोर्ड में एग्जाम देने वाले हैं तो ज़रूर देखिए। इस वीडियो में हम आपको इसका लाइन बाय लाइन हिंदी अर्थ बताएंगे, लेखक परिचय, कवि परिचय जो है वो पूरा का पूरा जो भी क्वेश्चन पूछ सकता है सारा इसमें इंक्लूड रहेगा और जो भी इसका प्रश्न उत्तर है सारा बताएंगे। मतलब देखने के बाद आप किसी और वीडियो को देखना पसंद नहीं करोगे क्योंकि इसी में आपको सब समझा दिया जाएगा। तो अंत तक जरूर देखें। प्रेम आयनि श्री राधिका और दूसरा है करील के कुंजन ऊपर वारो। ये दोनों कविता एक ही Chapter में है जिसका लेखक हैं रसखान। कवि कौन से हैं? रसखान है। ठीक है, अब चलिए हम जानते हैं सबसे पहले लेखक परिचय। एग्जाम में लेखक परिचय बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है क्योंकि लेखक के बारे में पूछा जाता है। देखिए, रसखान जी का पूरा नाम सैयद इब्राहिम खान। रसखान जी का पूरा नाम सैयद इब्राहिम खान था और इनका जन्म 1548 ईस्वी में हुआ था, एक पठान परिवार में। मुस्लिम में या पठान होता है, पठान वंश, तो पठान परिवार में हुआ और दिल्ली में इनकी मृत्यु 1628 ईस्वी में। जन्म 1548, मृत्यु 1628। याद करने का तरीका आप दोनों में देख लीजिए, आठ आठ है तो कह सकते हैं 1548 1628। ठीक है, इनकी मृत्यु 1628 में, जन्म 1548 में और पूरा नाम सैयद इब्राहिम खान था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए आप ध्यान दीजिएगा, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे WhatsApp Channel से जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ये पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ठीक है, देखिए रसखान मूल रूप से मुसलमान थे। मुख्य रूप से रसखान जी जो है, नाम से भी पता चल रहा है, मुस्लिम थे, फिर भी इन्होंने जीवन भर कृष्ण भक्ति का गान किया। आजकल देख लीजिए कुछ लोग इतना धर्मवादी हो जाते हैं कि एक धर्म के बाद दूसरे धर्म की देवताओं को भी गाली दे बैठते हैं। लेकिन देखिए रसखान मुस्लिम होने के बावजूद श्री कृष्ण का भक्ति करते थे, तो इनके प्रति भगवान का कितना बड़ा महत्व था सोचिए। तो कोई भी धर्म का भगवान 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 ही होता है, चाहे किसी भी धर्म का ईश्वर हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये अलग टाइप का क्वेश्चन है। आप सोचिए, रसखान मुस्लिम होते हुए भी श्री कृष्ण के भक्ति का गान करते थे, तो यहाँ पर ये बड़ा यूनिक चीज़ है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। आगे बढ़ते हैं, पूरा अर्थ समझेंगे, ध्यान दीजिए। सबसे पहले हम जानेंगे आ, कृष्ण के प्रति इनकी भक्ति देखकर गोस्वामी विट्ठल नाथ जी ने इन्हें अपना शिष्य बना लिया। अब कृष्ण के प्रति इनका जो भक्ति था उसको देख करके गोस्वामी विट्ठल नाथ जो थे इन्हें अपना शिष्य बना लिया। किसे?
रसखान को बाल्यावस्था से ही या प्रेमी स्वभाव के थे, बचपन के अवस्था से ही प्रेमी स्वभाव के थे, प्रेम करने, किसी से किसी के प्रति प्रेम दिखाना। बाद में यही प्रेम ईश्वरीय प्रेम में बदल गया। जिसे हम किसी से प्रेम करते हैं, लव करते हैं, तो हमारा जो प्रेम होता है हर किसी के लिए वही होता है, सेम होता है। लेकिन बाद में ये प्रेम क्या हुआ, बदल करके ईश्वर के लिए हो गया। और ऐसी मान्यता है, मतलब ऐसा लोग मानते हैं कि इन्हें श्रीनाथ जी के मंदिर में साक्षात कृष्ण के दर्शन हुए थे। ऐसा लोगों का मानना है कि श्रीनाथ जी का जो मंदिर है इसमें रसखान जी को श्री कृष्ण जी साक्षात दर्शन दिए थे। आप सोच लीजिए, इतना प्रेमी कवि थे, इतना लीन थे कृष्ण के भक्ति में। वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए अब आगे बढ़ते हैं। इसी कृष्ण दर्शन से उत्प्रेरित होकर व्रजभूमि में रहने लगे और मृत्यु तक वहीं रहे। अब देखिए, कृष्ण के दर्शन से उत्प्रेरित होकर और उनके भक्ति में लीन होकर ब्रजभूमि, जहाँ पर कृष्ण का जन्मस्थान है, वहाँ पर रहने लगे और जब तक इनकी मृत्यु ना हुई तब तक वहीं रहे। तो ध्यान रखिएगा, आपको पूछा जा सकता है कि किस मंदिर में इन्हें कृष्ण का दर्शन हुआ, तो इनको श्रीनाथ जी के मंदिर में कृष्ण का दर्शन हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे ध्यान दीजिए, देख लीजिए आगे क्या है। आगे है आ, प्रमुख रचनाएं। इनकी प्रमुख रचना जो है, इनकी प्रमुख रचना जो है जिनका नाम है सुजान रसखान तथा प्रेम वाटिका। सुजान रसखान और प्रेम वाटिका ये इनका रचना है। अब देखिए पाठ परिचय, जो हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर, उसको पहले समझते हैं। प्रस्तुत पाठ में रसखान के दो पद संकलित है। रसखान का मात्र दो पद लिया है। प्रथम पद दोहे और सोरठा छंद में है। प्रथम पद जो है दोहा है, जो छंद है एक प्रकार के, जिसमें राधा और कृष्ण के प्रेम में युगल का अति हृदयहारी वर्णन है। अब इसमें पहले पद में जो है राधा और कृष्ण के प्रेम में जोड़ी, आपको पता है लोग प्रेम का उदाहरण देता है तो राधा कृष्ण का उदाहरण जरूर देते हैं, क्योंकि उनका प्रेम बहुत अमर है। तो राधा और कृष्ण का जो प्रेम है उसी के रूप का हृदय से वर्णन किए हैं। एक होता है बनावटी वर्णन, ये यहाँ पर ऐसे वर्णन किए हैं कि आपको सुनकर आगे पढ़िएगा तो आपको समझ आएगा, ठीक है। इसमें राधा कृष्ण के मनोहर रूप पर कवि के हृदय की आकर्षण व्यक्त हुई है। अब देखिए राधा कृष्ण का जो रूप है उस पर कवि का हृदय व्यक्त आकर्षण, मतलब आकर्षित जैसे होता है ना, हम किसी के प्रति आकर्षित हो जाते हैं उसके चेहरे को देखकर, कवि राधा कृष्ण के चेहरे को भी देखकर आकर्षित हो गए, उसी का वर्णन है इसमें, ठीक है। आते हैं चैप्टर में, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए क्या है, अब है प्रेम आयनि श्री राधिका। ध्यान दीजिए, जबकि दूसरे पद में, पहले पद के बारे में आपने जाना, उसमें राधा और कृष्ण के प्रेम में युगल का वर्णन था, अब दूसरे पद में कवि हर स्थिति में व्रज में जीना चाहते हैं। अब दूसरे पद में कवि क्या बता रहे हैं कि चाहे स्थिति जैसा भी हो, हम ब्रज भूमि में ही जिएंगे और मरेंगे, यही हमारा, अ, स्थान है, यहीं पर वास करेंगे। क्योंकि कृष्ण और राधा के प्रति कवि का बहुत ज़्यादा प्रेम था। इसमें व्रज के प्रति कवि का भावपूर्ण समर्पण व्यक्त होता है, भावपूर्ण अपने आप को व्रज के प्रति समर्पित कर देते हैं। तो पहला पंक्ति आपका है प्रेम आयनि श्री राधिका। प्रेम आयनि श्री राधिका, इसका हम लोग अर्थ समझते हैं। देखिए, प्रेम आयनि श्री राधिका, प्रेम बरन नंद नंद, दोनों में अंतर है। ये देखिए नंद और नौ पर अनुस्वार है, तो नंद नंद, ये नंद नाम है नंद बाबा, ये नंद हुआ उसका पुत्र बेटा, ठीक है। प्रेम आयनि श्री राधिका प्रेम वरन नंद नंद, प्रेम वाटिका के दो माली मालिन दुवंद। ध्यान दीजिए अर्थ क्या होगा। रसखान कवि कहते हैं कि राधा प्रेम स्वरूपा है। राधा क्या है? रसखान कवि कहते हैं राधा प्रेम स्वरूपा है, प्रेम की देवी है, रूपवती है। तो श्री कृष्ण प्रेम रूप है। राधा अगर प्रेम की स्वरूप है तो श्री कृष्ण प्रेम के रूप हैं। और ये दोनों प्रेम रूपी वाटिका में, जैसे बगीचा होता है ना, वही प्रेम का जो बगीचा होता है जहाँ पर सिर्फ प्रेम ही प्रेम खिलते हैं, उस प्रेम के वाटिका के दो ही माली मालिन हैं, माली कृष्ण को और मालिन राधा को कहा गया है। तो दो ही माली मालिन हैं, कृष्ण और राधा। ध्यान दीजिएगा तो प्रश्न का उत्तर याद नहीं करना पड़ेगा, याद करवा देंगे, इसीलिए ध्यान दीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और आपका जो मित्र नहीं जुड़ा है उनको हमारे साथ जोड़िए, सब्सक्राइब करवाइए ताकि वो सीखे और एग्जाम में वो भी बहुत अच्छा नंबर लाए। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। देखिए, मोहन छवि रसखानी लखी अब दीर्घ अपने नाही, आंचे आवत धनुष से छूटे सर से जाही। क्या बोल रहा है कि मोहन छवि रसखानी लखी अब दीर्घ अपने नाही, आंचे आवत धनुष से छूटे सर से जाही। क्या इसका अर्थ हुआ? तो इसका अर्थ हम लोग समझते हैं। इसका अर्थ है कवि ने जब से इन दोनों को देखा है, किनको? कवि ने जब से कृष्ण और राधा को देखा है, उनकी आंखें उन्हीं दोनों को देखती रहती है। कवि जब से कृष्ण और राधा को देखा है, कवि की आंखें तब से कृष्ण और राधा को ही देखती रहती है। क्षण भर के लिए आते हैं और जैसे धनुष से बाण छूटता है उसी प्रकार आते जाते रहते हैं। कुछ देर के लिए आते हैं और जैसे मानो कि धनुष से बाण छूट रहा हो उस प्रकार से आते हैं और फिर चले जाते हैं। किनके बारे में कवि कह रहे हैं? राधा और कृष्ण के बारे में। आपको पता है इनको राधा कृष्ण का दर्शन हुआ था। तो क्षण भर के लिए आंख के पलक के नीचे आते हैं। आप किसी को देख लीजिए, उनसे प्रेम करते हैं, उनके नहीं रहने के बावजूद आंख बंद करने पर ऐसा मानो कि लगता है कि वो हमारे पास है। वैसे आप लोग अनुभव जरूर करते होंगे। देखिए, मोमन मानिक ले गए हो चिते चोर नंद नंद। अब बोल रहा है मोमन मानिक ले गयो चिते चोर नंद नंद, अब बेमन मैं का करूं परी फेर के फंद। अब देखिए, चिते चोर मतलब चित्त को चुराने वाला, नंद मतलब नंद और एक नंद है उसका मतलब पुत्र हुआ। श्री कृष्ण ने उसके मन को चुरा लिया। किसके मन को? रसखान के मन को। श्री कृष्ण ने रसखान के मन को चुरा लिया है, जिस कारण मन इच्छा रहित हो गए। जिस कारण से रसखान का जो मन है इच्छा रहित हो गया, उनको कुछ करने की इच्छा ही नहीं है। वह इस प्रेम के जाल में बुरी तरह फंस गए।
आपको पता है प्रेम एक ऐसा जाल है जो दिखता नहीं है, लेकिन जो इसमें एक बार फंस जाता है, जितना छटपटाइए आप फंसते जाइएगा। तो वही श्री कृष्ण के प्रेम के जाल में कौन रसखान फंस चुके हैं, इनके मन को वो चुरा लिए हैं, ठीक है। और इस जाल के, प्रेम के जाल में बुरी तरीका से श्री ये रसखान जी फंस गए हैं, मतलब प्रेम कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। देखिए, प्रीतम नंद किशोर, प्रीतम नंद किशोर जा दिनते नैननी लागियो, प्रीतम नंद किशोर जा दिनते नैननी लगियो, मन पावन चित चोर पलक ओट नहीं करी सको। अब देखिए क्या बोल रहा है रसखान, अपनी व्यवस्था प्रकट हुए करते हुए कहते हैं, विवश हैं मतलब लाचार हैं, और कहते हैं कि जिस दिन से उनके दर्शन हुए हैं, किनके, श्री कृष्ण के, जिस दिन से उनके दर्शन हुए हैं उसने मन चुरा लिया मेरा, मेरा मन उन्हीं में चला गया, मेरा मन को चुरा लिया उन्होंने। हर क्षण कृष्ण एवं राधा के रूप सौंदर्य को अपलक देखते रहते हैं। हर क्षण कृष्ण और राधा के रूप को अपलक, बिना पलक झपकाए देखते रहते हैं, ठीक है। कौन? रसखान देखते रहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आपका दूसरा, ये पहला पंक्ति आपको बोले थे पहले, अब ये दूसरा है जिसका नाम है करील के कुंजन ऊपर वारो, ठीक है। करील के कुंजन ऊपर वारो बोल रहा है, यह लकुटी अरु कमरिया पर राज तिहुपुर की ताजी डारो। समझिए, लकुटी मतलब लाठी, लकुटी अरु कमरिया, कमरिया कंबल को कहा गया, पर राज तिहुपुर की ताजी डारो मतलब होगा कि कवि रसखान अपने हार्दिक अभिलाषा, अपनी इच्छा प्रकट करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण की लाठी और कंबल पर, जो श्री कृष्ण गाय चराने जाते थे तो लाठी और कंबल लेकर जाते थे, तो लाठी और कंबल पर तीनों लोक के राज्य का त्याग कर दूं। अब यहाँ पर समझिए, रसखान जी श्री कृष्ण से इतना प्रेम करते हैं कि उनका कहना है कि अगर एक तरफ मुझे तीनों लोक का राजा बना दिया जाए और दूसरी तरफ हमें श्री कृष्ण का लाठी और कंबल दे दिया जाए तो उनका लाठी और कंबल हम लेंगे, ये राजा क्या बनेंगे, नहीं बनेंगे, राज को त्याग देंगे। तो इतना प्रेम करते हैं, आप सोच सकते हैं। ये आजकल के प्रेमी नहीं है कि बस आप समझ सकते हैं मुसीबत में छोड़कर चले जाना, तो लेकिन यहाँ पर इनका सच्चा प्रेम है। आठहूँ सिद्धि नवनिधि को सुख नंद की गाय चराई विसारो। अब समझिए, प्रत्येक पंक्ति का अर्थ बताएं, बोल रहा है कि नंद बाबा की गाय चराने का अवसर मिल जाए। अब लेखक कहते हैं, कवि कहते हैं, अगर श्री कृष्ण जिस गाय को चराते थे उस गाय को चराने का मौका मिल जाए तो आठों प्रकार की जो सिद्धियां हैं तथा नौ निधियों के जो सुख होते हैं उस सुख को त्याग करने में मुझे कष्ट महसूस नहीं होगा। मतलब उनका गाय चराने में मुझे इतना आनंद आएगा, इतना आनंद आएगा कि मैं सारा दुनिया का कष्ट उसके बदले सह लूँगा। सोच लीजिए कितना प्रेम करते हैं। आगे आपका है ध्यान रखिए, आगे है रसखानी कबो इन आँखिन सो ब्रज के बनवाग तड़ाग निहारो। रसखानी कबो इन आँखिन सो ब्रज के बनवाग तड़ाग निहारो। अब क्या होगा, मतलब कवि का कहना है, ठीक है, कवि का कहना है कि जब से ब्रज के वनों को, ब्रज जो भूमि है वहाँ पर जो वन है, जो जंगल है, ब्रज के वनों को निकुंजों, तालाबों तथा करील के सघन कुंजों, जो तालाब हैं जो सघन मतलब घना कुंज है, ठीक है, कुंजों को अपनी आँखों से देखा हूँ। मतलब कवि बोल रहे जब से ब्रज की धरती के जो वृक्ष हैं, जो वन है, जो तालाब है, जो नदी है, जो झरना है, उनको जब से मैं देखा हूँ, ठीक है, जब से उनको मैं देखा हूँ, कोटिक रव कलधोत के धाम करील के कुंजन ऊपर बारो, तब से इच्छा होती है, मन होता है कि ऐसे मनोहर निकुंजों की, मतलब मन को हरने वाले निकुंजों की सुंदरता के सामने करोड़ों सोने की महल तुच्छ प्रतीत होते हैं। ऐसे तालाब के सामने करोड़ों सोने की महल हमें बहुत तुच्छ प्रतीत होता है, समझ में आता है बहुत छोटा। ऐसा मूल्यवान महलों को छोड़कर जहाँ कृष्ण रासलीला करते थे वहीं निवास करो। लेखक कहते हैं कि ऐसा जो आ, सोने का महल मुझे मिले तो मैं उसे छोड़ करके जहाँ पर श्री कृष्ण रासलीला करते थे उसी में मैं चला जाऊँ, उसी घर में, उसी झोपड़ी में मैं रहूँ। ठीक है, चलिए आपका Chapter खत्म हो गया। ठीक है, आपका Chapter खत्म हो गया। अब हम लोग प्रश्न उत्तर पर आ गए। ठीक है, Chapter खत्म, प्रश्न उत्तर पर आ गए। यहाँ पर Chapter खत्म है, प्रश्न उत्तर पर आ गए। आप सोचिएगा कि स्क्रीनशॉट लेके चल देते, समझिएगा तो याद रहेगा, ध्यान दीजिए। ठीक है, देखिए कवि ने माली मालिन किन्हें और क्यों कहा है, तो नॉर्मल उत्तर देना है तो दे सकते हैं कवि ने राधा और कृष्ण को माली और मालिन कहा है। अब देखिए कवि ने माली मालिन कृष्ण और राधा को कहा है, देखिए वही बात है, क्योंकि कवि राधा कृष्ण के प्रेम में जोड़ा को, युगल को प्रेम भरे नेत्र से देखा है। यहाँ प्रेम को वाटिका बगीचा मानते हैं और उस प्रेम वाटिका के माली मालिन कृष्ण राधा को मानते हैं। वाटिका का विकास माली मालिन की कृपा पर निर्भर करता है। वाटिका का जो विकास है माली मालिन की कृपा पर ही करता है। स्क्रीनशॉट कर सकते हैं आप। ठीक है, चलिए बैक कर लीजिएगा अगर पीछे हो गया स्क्रीनशॉट करने में। आगे ध्यान दीजिए। अब अगला प्रश्न है, द्वितीय दोहे का काव्य सौंदर्य स्पष्ट करें। बोल रहा है प्रस्तुत दोहे में सवैया छंद में भाव के अनुसार भाषा का प्रयोग अत्यंत मार्मिक है। इसमें जो सवैया छंद, इसमें भाव के साथ भाषा का भी प्रयोग है। संपूर्ण छंद में ब्रज भाषा की सरलता, सहजता और मोहकता देखी जा रही है। कहीं कहीं तद्भव और तत्सम के सामाजिक सामासिक रूप भी मिल रहे हैं। तद्भव और तत्सम समास को भी उसमें जोड़ा गया है। कविता में संगीतमयता की धारा फूट पड़ी है। संगीत एक तरह से लगता है गीत है। अलंकार योजना से दृष्टांत अलंकार के साथ अनुप्रास एवं रूपक का समागम प्रशंसनीय है। मधुर गुण के साथ वैराग्य रस का मनोभवन चित्रण हुआ है। पूरा एकदम अच्छा सौंदर्य मतलब सुंदरता का चित्रण हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न, ठीक है, अगला है कृष्ण को चोर क्यों कहा गया है, कवि का क्या मतलब है, अभिप्राय क्या है, स्पष्ट करें। तो उत्तर होगा, कवि कृष्ण और राधा के प्रेम में मनमुग्ध हो गए, अपना मन खो दिए हैं। उनके मनमोहक छवि को देखकर, कृष्ण के मनमोहक छवि को देखकर मन पूर्णता उस जोड़े में रम जाता है। इन्हें लगता है कि इस देह से मन रूपी मणि को, जो मन होता है ना हमारे अंदर, उसको कृष्ण ने चुरा लिए है। चित्त राधा कृष्ण के युगल जोड़ी में लग चुका है। अब लगता है कि यह शरीर मन एवं चित्त रहित हो गया है, इसलिए चित्त हरने वाले कृष्ण को चोर कहा गया है, क्योंकि कृष्ण हमारा चित्त को हर लिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, सवैये में कवि की कैसी आकांक्षा प्रकट होती है, सवैया में कवि की कैसी इच्छा प्रकट होती है, भावार्थ बताते हुए स्पष्ट करें। उत्तर है, प्रेम रसिक कवि रसखान द्वारा रचित सवैये में कवि की आकांक्षा प्रकट हुई है। इसके माध्यम से कवि कहते हैं कि कृष्ण लीला की छवि के सामने और दृश्य बेकार है। कृष्ण की लीला जो है, उसकी जो छवि है, उसके सामने दुनिया की और भी दृश्य क्या है, बेकार है। कवि कृष्ण को, कवि कृष्ण की लकुटी और कमरिया पर तीनों लोकों का राज निछावर कर देने की इच्छा प्रकट करते हैं। अब कवि कहते हैं कि कृष्ण की लाठी और कंबल पर तीनों लोकों का राज को हम छोड़ देंगे, त्याग देंगे। और नंद की गाय चराने की कृष्ण लीला का स्मरण करते हुए कहते हैं, अब जब नंद की गाय कृष्ण चराते थे, उस लीला का अनुभव करके कवि कहते हैं कि इनकी गाय चराने में आठों सिद्धियों और नौ निधियों का सुख को भुला जाना स्वाभाविक है। ब्रज के वनों के ऊपर करोड़ों इंद्र के जो धाम है उनको न्यौछावर कर देने की आकांक्षा कवि प्रकट करते हैं कि ये सारे मेरे लिए बेकार है, मैं कृष्ण का गाय चराऊं, उनके लाठी और कंबल से जो सुख मिलेगा बाकी किसी में नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे आपका आ गया व्याख्या वाला। ठीक है, व्याख्या करें, आपको व्याख्या वाला पाँच नंबर में दो प्रश्न पूछता है, पदखंड से एक, एक गदखंड से, उसे क्रैश कोर्स में आपको बता दिया जाए। बोल रहा मन पावन चित चोर पलक ओट नहीं करी सको, क्या मतलब हुआ इसका? तो सबसे पहले लिखेंगे प्रस्तुत दोहे में कवि राधिका के माध्यम से श्री कृष्ण के चरणों में समर्पित हो जाना चाहते हैं, श्री कृष्ण के अपने आप को। जिस दिन से श्री कृष्ण से आंखें चार हुई है, उनसे आंखें मिला है, उसी दिन से शुद्ध बुद्ध समाप्त हो गई है, ना कुछ सुझाई दे रहा, ना बुद्धि काम कर रहा है। पवित्र चित्त मन को चुराने वाले श्री कृष्ण से पलक हटाने के बाद भी अनायास उस मुख छवि को देखने के लिए विवश हो जाती है, उस छवि को। वस्तुतः यहाँ कवि बताना चाहता है कि प्रेमिका अपने प्रियतम प्रेमी को सदा अपने आंखों में बसाना चाहती। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ऐसा बात सही है, प्रेमिका जो है अपने प्रेमी को हमेशा अपनी आंखों में बसा लेना चाहता है, तो वही बात कवि कहते हैं।
रसखानी कबो इन आंखनी सो ब्रज के बनवाग तडाग निहारो। क्या मतलब हुआ? मतलब हुआ प्रस्तुत पंक्ति कृष्ण भक्त कवि रसखान द्वारा रचित हिंदी पाठ्य पुस्तक के करील के कुंजन ऊपर बारो पाठ से उद्धृत है। ध्यान रखिए, इतना बात आपको व्याख्या के सारे प्रश्न के उत्तर में लिखना है। चलिए लाइक भी कर दीजिए, आप ही का काम है। प्रस्तुत व्याख्या पंक्ति के माध्यम से कवि रसखान जी कहते हैं कि व्रज की बगीचा एवं तालाब अति सुशोभित है, बहुत सुंदर शोभित है एवं अनुपम है, स्पेशल है। इन आँखों से उसकी शोभा देखते बनती है, इन आँखों से उसकी शोभा देखते बनती है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए, स्क्रीनशॉट आप लेते जाइए, ठीक है। ये उसी प्रश्न का उत्तर है, ऐसा नहीं समझिएगा कि दूसरा आ गया। ध्यान दीजिए अब इसमें क्या है। कवि कहते हैं कि ब्रज के वनों के ऊपर अति रमणीय सुशोभित मनोहरी मधुबन के ऊपर इंद्रलोक को भी न्योछावर कर दूं तो कम है। मतलब इतने सुंदर रूप को देखकर इतना मनमुग्ध हो गए कवि कि कहते हैं कि इन सारे लोक को, इंद्रलोक को, स्वर्गलोक को हम त्याग देंगे श्री कृष्ण के लिए। ब्रज के मनमोहक तालाब एवं बाग की शोभा देखते हुए कवि की आंखें नहीं थकती, देखते रहती है, क्योंकि कवि प्रेम कर रहे हैं श्री कृष्ण से। इसकी शोभा निरंतर निहारते रहने की भावना को कवि ने इस पंक्ति के द्वारा बड़े ही सहज शैली में आसानी से व्यक्त किया है। कवि को कृष्ण लीला स्थल के, जहाँ पर कृष्ण लीला करते थे उस स्थल के जो कण कण से है उससे प्रेम है, छोटे छोटे कण से कृष्ण की सभी चीज़ें उन्हें मनोहरी लगती है। किनको? कवि को कृष्ण की सारा चीज़, सभी चीज़ अच्छा लगता है। देखिए अगला प्रश्न, प्रेम आयनि श्री राधिका प्रेम पाठ का भाव या सारांश अपने शब्दों में लिखिए। ध्यान दीजिए सारांश में। प्रेम आयनि श्री राधिका में कृष्ण और राधा के प्रेम में रूप पर मुग्ध रसखान कहते हैं कि राधा प्रेम का खजाना है, जहाँ से प्रेम खत्म ही नहीं हो सकता, और श्री कृष्ण अर्थात नंदलाल साक्षात प्रेम स्वरूप हैं। ये दोनों ही प्रेम वाटिका के माली और मालिन हैं, जिनसे प्रेम वाटिका खिली खिली रहती है। मोहन की छवि ऐसी है, चित्र ऐसा है कि उसे देखकर कवि की दशा धनुष से छूटते तीर की तरह हो गई है। धनुष से जिसमें तीर छूट रहा उसकी क्या दशा रहती है, वही दशा कवि की हो गई उनके चेहरे को देखकर। जैसे धनुष से छूटता हुआ तीर वापस नहीं होता, वैसे ही कवि का मत एक बार कृष्ण की ओर कृष्ण की ओर जाकर पुनः पुनः अन्यत्र नहीं जाता। एक बार कृष्ण की ओर कवि का मन लग गया तो कहीं और नहीं लगता है। यही कवि का हाल है। श्री कृष्ण जो है मन, कवि का मन मानिक चितचोर श्री कृष्ण चुरा कर ले गए। कवि का मन श्री कृष्ण ने चुरा लिया, ठीक है। अब बिना मन के वह फंदे में फंस गया है। कौन? कवि बिना मन के फंदे में फंस गया है। परी फेर की फंद आप सुने होंगे। वस्तुतः जिस दिन से प्रिय नंद किशोर की छवि देख ली, नंद किशोर मतलब नंद के पुत्र की छवि देख ली, यह चोर मन बराबर उनकी ही ओर लगा हुआ रहता है।
करील के कुंजन ऊपर वारो सबैया में कवि रसखान क्या पहला पंक्ति का हम सारांश लिखे, दूसरा का। कवि रसखान की श्री कृष्ण पर मुग्धता और उनकी एक एक वस्तु पर ब्रजभूमि पर अपना सर्वस्व क्या तीनों लोक न्यौछावर करने की भावमयी उत्कंठा एवं उद्ग्रता के दर्शन होते हैं। मतलब कवि जहाँ पर श्री कृष्ण रहते थे वहाँ के कन कन के लिए अपना सारा कुछ त्याग करने की बात को कहते हैं। ठीक है, रसखान कहते हैं कि श्री कृष्ण जिस लाठी और कंबल पर, जिस लाठी और कंबल से गाय चराने जाते हैं, श्री कृष्ण जिस लाठी और कंबल से गाय चराने जाते हैं और जो कंबल ले जाते हैं, अगर मुझे वह लाठी और कंबल मिल जाए तो मैं तीनों लोकों का राज्य छोड़कर उन्हें ही लेकर रम जाऊं। अगर ये हासिल ना हो, केवल नंद बाबा की गायें ही चराने को मिल जाए, अगर लाठी कंबल ना मिले, केवल गाय नंद बाबा का चराने के लिए मिल जाए, तो आठों सिद्धियों और नौ निधियों छोड़ दूं। कवि का श्री कृष्ण और उनकी त्यागी वस्तुएं ही प्यारी नहीं है, वे उनकी क्रीड़ा भूमि जहाँ पर ब्रज पर भी खेलते थे उस पर भी मुग्ध हैं। कवि कहते हैं तो और संयोगवश मुझे ब्रज के ब्रज के जंगल बाग और वहाँ के घाट तथा करील के जो कुंज थे, तालाब थे, जहाँ वे लीला करते थे, उनके ही दर्शन हो जाए तो सैकड़ों जो इंद्रलोक उन पर न्यौछावर कर दूँ। रसखान की अन्यतम समर्पण भावना और विदग्धता भक्ति काव्य की अमूल्य निधियों में से एक है। अब सोचिए, ऐसा प्रेम कोई कर सकता है क्या? कवि रसखान श्री कृष्ण से ऐसा प्रेम करते हैं। ठीक है, तो हमारा ये वीडियो, ये Chapter खत्म होता है। ठीक है, हमारा ये Chapter खत्म होता है। आपका आज के इस वीडियो में हम आपको ये दूसरा Chapter आपको बताएं, प्रेम आयनि श्री राधिका, जिसका लेखक रसखान जी है। अर्थ भी बताया, question answer भी बताया। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में। प्लेलिस्ट में जाइए, जो भी यूजफुल वीडियो आपको लगता है अपने क्लास का जरूर देखिए। धन्यवाद।